नमस्ते क्रतिका की चन में आपका स्वागत है आज हम बिना किसी जंजट के बिना समय बर्वाद किये पांच मिनट में खोया तयार करेंगे चलिए शुरू करते हैं बनाना मैंने एक कटोरी मिल्क पाउडर लिया है एक कप दूद लिया है और घी लिया है अब एक कटाई में हम मिल्क पाउडर डालेंगे मिल्क पाउडर मेरा लगबग 200 ग्राम है अब इसमें थोड़ा थोड़ा दूद डाल कर मिल्क पाउडर को घोलेंगे एकदम सारा दूद न डालें थोड़ा थोड़ा करके इस मिल्क पाउडर को घोलें दूद डालके और चलाते जाएं आज को धीमा ही रखना है तेज आज पे न आज करें देखें मिल्क पाउडर हमारे दूद में मिलने लगा है इसी तरीके से चलाते जाएंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा करके दूद डालते जाएंगे बहुत ही जल्दी जटपट बनके तयार हो जाता है खोया चलाते जाएंगे इसे ताकि ये लगे नहीं अब देखें इसमें लम्स पढ़ने लगें गाड़ा होने लगाए जब भी आपका मिठाई खाने का मन करे जटपट आप खोया बनाएं अपने घर पर और मिठाई बनाएं इसमें हमने एक चम्मच घी डाल दिया है थोड़ा चिकनाट के लिए चलाते जाएंगे इसी तरीके से देखिए हमारा अच्छी तरीके से गाड़ा हो गया है यह खोया वाली फॉम में आ गया है अब इसे हम और अच्छे चलाएंगे और दो चम्मच और घी डालेंगे इसमें हमारा खोया बन चुका है खोया बनाने में हमें सिर्फ पांच मिनुट लगे हैं देखिए कितना अच्छा खोया बना है कडाई से यह अलग होने लगा है अब गैस बन करके हम बाउल में निकाल लिया है इसे अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीस लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए